किसी शहर में एक सेठ रहता था। उसकी बहुत बड़ी फैक्ट्री थी जिसमें बहुत सारे लोग काम करते थे। उस सेठ का एक विश्वसनीय manager था जो बहुत वर्षों से उसके यहाँ काम कर रहा था। सेठ जी का उस पर बहुत विश्वास करते थे और सेठ की गैर हाजिरी में सारा काम भी वही देखता था। उस manager की एक खासियत यह थी कि वो कभी भी गैर हाजिर नहीं होता और अपने काम को बहुत अच्छे ढंग से करता। अचानक एक दिन वो गैर हाजिर हो गया। सेठ जी ने सोचा, मैंने बहुत समय से उसका वेतन नहीं बढ़ाया, शायद वो कहीं और काम ढूँढने के लिए गया होगा। अगले दिन जब manager आया तो सेठ ने उसके वेतन में दस प्रतिशत का इजाफा कर दिया। जब manager को बढ़ी हुई सैलरी मिली तो उसने कुछ भी नहीं कहा, चुपचाप पैसा लेके चला गया और अपने काम में लग गया। फिर सब कुछ कुछ दिन चलने लगा। कुछ महीने बाद manager फिर से गैर हाजिर हो गया। सेठ को इस बात का बहुत गुस्सा आया कि मैंने manager का वेतन भी बढ़ा दिया और उसने मुझे धन्यवाद भी नहीं कहा। अब मैं उसकी बड़ी बड़ी सैलरी वापस काट लूँगा। अगले दिन जब manager जॉब पे आया तो उसे दस प्रतिशत सैलरी कम मिली। यह देखकर भी manager ने कुछ नहीं कहा और चुपचाप वापस अपने काम में लग गया। यह देख सेठ बहुत आश्चर्यचकित हुआ। उसने manager को बुलाया, क्या बात है? तुम किसी भी बात पर अपनी प्रतिक्रिया नहीं देते? जब तुम्हारी सैलरी बढ़ी तब भी तुमने कुछ नहीं कहा, और जब तुम्हारी वेतन वृद्धि वापस ली जा रही है तब भी तुम चुप हो, ऐसा क्यों? manager ने मुस्कुराते हुए कहा, सेठ जी, दरअसल पहली बार मैं उस दिन गैर हाजिर हुआ था जिस दिन मेरी बेटी हुई थी। जब आपने मुझे वेतन की बढ़ोतरी दी तो मैंने ये सोचा कि बढ़ोतरी मेरी बेटी के लिए ही है। दूसरी बार जब मैं गैर हाजिर हुआ, जब मेरी माता का देहांत हो गया, उसके बाद आपने मेरी बढ़ी हुई सैलरी वापस ले ली, तो मुझे लगा अब मेरी माँ इस दुनिया में नहीं है, इसी कारण मुझे घटी हुई सैलरी मिली। manager की सकारात्मक सोच देखकर सेठ जी उठे और उसे गले से लगा लिया और कहा, कंपनी में तुम्हारे जैसे सकारात्मक सोच के लोग हों जो हर परिस्थिति में कुछ अच्छा देखते हैं, वो कंपनी कभी भी किसी से पीछे नहीं रख सकती। यह कहते हुए सेठ जी ने उसकी दुगनी सैलरी का चेक manager की तरफ बढ़ा दिया। तो इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हर व्यक्ति किसी भी नकारात्मक परिस्थिति में अवसरों की तलाश करता है और इसी कारण किसी भी परिस्थिति को संभालने की काबिलियत खुद में पैदा कर लेता है। यदि हम इस बात को समझ सके तो जीवन का कोई भी रंग हमें विचलित नहीं कर सकेगा। धन्यवाद।